नमस्कार, मैंना आज का वीडियो है healthy sweets पे, के लोग मिठा खाने के शुकीन होते हैं, मिठाई खाने के शुकीन होते हैं, मिठाई गिफ्ट गएरा देते हैं, तेहारों के सिजर में तो मिठाई का आदान पर्दान बहुत ज़्याद होता है, तो अक्सार आता है कि खोए में बहुत मिलावट होती है क्योंकि दूद्ध की तो रिमिटेशन है ना दूद्ध तो इजम अपनी मर्दी से ज्यादा नहीं प्रोड्यूस कर सकते वो तो जो सोर्स है उसी के साफ से प्रोड्यूस होगा प्रन्तु उसके बदेन है अगर हम आव किसी भी रूप में खाया जाए वो विटामिनों से भरपूर होता है तो मेरी जो सुझाव है आमले का जो मुरब्बा है आमले की केंडी है और आमले से बनी दूसरी मिठाई है अगर वो दिवाली या दूसरे तेहौले पर गिफ्ट की जाए और इसका सेवन भी किया जा सकत है आपनों बजाए कोई दूसरी स्वीट खाने के आमले की मिठाई खाएं आपको न्यूटिशियस वैल्यू भी मिलेगी और इस त्रीके से अगर आप गिफ्ट करते हैं आमले की मिठाई तो क्योंकि इस ती एक लांग लाइफ है काफी टेंट तक खराब नहीं होती इसकी क कोश्ट भी कम है और यहल्थ के लिए अच्छी है तो इन सब को देखते हुए आमले की बनी हुई मिठाईयां काफी खेल फोलो सकते हैं सेथ के लिए अच्छी हैं और क्योंकि सस्ता है कोश्ट भी कम आएगी और इसमें एक काफी जो है विजनस अपॉस्यूरिटी मिलेगी यूकों को दूसरे लोगों को रोजगार में जिलेट होगा जॉब भी मिलेंगी एक आइटम में भी काफी लोगों को रोजगार मिल जाएगा और फिर हम इसका एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं अपारन एक्चेंज भी मिलेगा तो इसमें विचार करो एक अच्छा सिस्टम हो स और इसको गिफ्ट भी किया किया सकता है, खाया भी जा सकता है, और इंजॉय भी कह सकते हैं, जै हिन, जै भारत, जै मान होता हूँ!